दोस्तों, अगर आपको HDFC bank के डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड का पिन जनरेट करना हो और वो भी ऑनलाइन आप घर बैठे पिन जनरेट करना है तो आज के वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाली है। मेरे पास यहाँ पे HDFC bank का डेबिट कार्ड भी है और क्रेडिट कार्ड भी है, दोनों ही डेबिट और क्रेडिट कार्ड का पिन जनरेट करके आपको बताने वाला हूँ। ऑनलाइन सारा प्रोसेस रहेगा, आप भी अपने घर बैठे ऑनलाइन आप डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड का पिन बड़ी आसानी से जनरेट कर सकते हैं। साथ में अपने क्रेडिट कार्ड को कैसे कंट्रोल में करना है उसकी भी जानकारी पूरी इस वीडियो में मिलने वाली है। तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें ताकि आप भी अपना डेबिट कार्ड या फिर क्रेडिट कार्ड का घर बैठे पिन जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे हमारे पास HDFC bank का दो एनवलप है। एक के अंदर HDFC bank का top most premium debit card इसके अंदर है और साथ में HDFC bank का सबसे घटिया क्रेडिट कार्ड है वो इस एनवलप के अंदर है। दोनों को ही अनबॉक्सिंग करके आपको दिखाने वाले हैं। तो सबसे पहले कर लेते हैं हम HDFC bank का डेबिट कार्ड की अनबॉक्सिंग यहाँ पे कर लेते हैं। तो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये है HDFC bank का डेबिट कार्ड और ये जो डेबिट कार्ड है ये प्रीमियम डेबिट कार्ड है। इस डेबिट कार्ड पे इंश्योरेंस वगैरह काफ़ी अच्छा मिल जाता है, यहाँ से आप पूरी डिटेल देख सकते हैं। तो ये HDFC bank का एक top most premium debit card और इस डेबिट कार्ड का नाम है HDFC Easy So Platinum Imperia debit card. ये HDFC bank का सबसे टॉप मोस्ट डेबिट कार्ड है। अब अनपैक करने वाले हैं HDFC bank का क्रेडिट कार्ड को। दोस्तों, ये जो क्रेडिट कार्ड है ये HDFC bank का business money back credit card है, यानी कि ये जो क्रेडिट कार्ड है वैसे बेसिकली ओनली बिजनेस के लिए ही इस क्रेडिट कार्ड को यूज कर सकते हैं आप। अदरवाइज इस क्रेडिट कार्ड पे आपको नॉर्मल जो ट्रांजेक्शन वगैरह मिलते हैं वो इस क्रेडिट कार्ड पे आपको नहीं मिलते हैं। काफ़ी सारे मर्चेंट तो इस क्रेडिट कार्ड को एक्सेप्ट ही नहीं करते हैं क्योंकि इस क्रेडिट कार्ड पे जो MDR चार्ज होते हैं वो काफ़ी हाई होते हैं और इस क्रेडिट कार्ड को आप अमेज़न पे भी लगभग यूज़ नहीं कर सकते क्योंकि ये एक बिजनेस क्लास क्रेडिट कार्ड है, कॉमर्शियल क्रेडिट कार्ड है, तो आप सिर्फ कॉमर्शियल के लिए ही इस क्रेडिट कार्ड को यूज कर सकते हैं। चाहे आपको कोई भी बिल पेमेंट करना हो, जीएसटी का बिल पेमेंट करना हो, कोई टैक्स बिल पेमेंट करना हो, तो ये तमाम तरीके का इस क्रेडिट कार्ड पे मिल जाता है। तो ये है HDFC bank का डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड, दोनों की अनपैकिंग आपको दिखा दिया मैंने। अब इन दोनों का ऑनलाइन पिन जनरेट करेंगे, साथ में दोनों कार्ड को कंट्रोल करने की सेटिंग भी आपको बताऊंगा, तो वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखें। दोस्तों, HDFC credit card और डेबिट कार्ड का ऑनलाइन पिन जनरेट करने के लिए सबसे पहले आपका अपने फ़ोन के अंदर गूगल को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको HDFC my card करके सर्च करना है। सर्च करने के बाद आपको फर्स्ट में वेबसाइट मिल जाएगी, उस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके सामने इंटरफेस है कुछ इस तरह का आ जाएगा। यहाँ पे आपका जो भी बैंक में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस मोबाइल नंबर को यहाँ पे आपको इंटर करना है। इंटर करने के बाद गेट OTP वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। आपके पास एक OTP आएगी, OTP को डाल के सबमिट कर देना है। तो हमारे पास यहाँ पे OTP receive हो गया। जस्ट सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आगे का जो इंटरफेस है वो कुछ इस तरह का यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे आपको अलाउ लोकेशन की परमिशन है, उसको अलाउ कर देना है। जैसे मेरे पास यहाँ पे ऑलरेडी तीन क्रेडिट कार्ड यहाँ पे लिंक है, तो आपके पास भी जितने लिंक होंगे वो सारी डिटेल आपको मिल जाएगी। आप चाहे तो फर्स्ट बार कर रहे हैं तो भी आप इसी तरह कर सकते हैं, अगर आपने दूसरी बार या तीसरी बार प्रोसेस कर रहे हैं तो भी आप इसी तरह इसमें आपको लॉगिन करना है माई कार्ड के अंदर।
और यहाँ पे आपके पास अगर पहले से आपने कार्ड को रजिस्टर कर रखा है तो आप यहाँ पे आप अपनी तरफ से देख सकते हैं। तो मेरे पास यहाँ पे कुछ कार्ड चालू भी है, कुछ क्रेडिट कार्ड बंद भी है। अभी फ़िलहाल मुझे नए क्रेडिट कार्ड को सबसे पहले ऐड करना है। तो नीचे की साइड में आप यहाँ पे देखेंगे ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे कुछ प्रोडक्ट यहाँ पे चूज करना है, जैसे आपको क्रेडिट कार्ड करना है, डेबिट कार्ड करना है, या फिर डेबिट कार्ड ईएमआई, या फिर कंज्यूमर ड्यूरेबल लोन की कोई ऑप्शन आपको मिल रहा है तो वो करना है, या फिर फास्टैग को ऐड करना है तो वो आप कर सकते हैं। तो जस्ट मैं यहाँ पे सबसे पहले क्रेडिट कार्ड को ही ऐड कर लेता हूँ। तो क्रेडिट कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, नेक्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे डाटा प्राइवेसी कंसेंट मांगा जाएगा, तो इसको आपको एग्री करके यहाँ पे सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके पास जो भी क्रेडिट कार्ड HDFC का मिला है उसके लास्ट का जो चार अंक होता है उसको यहाँ पे इंटर करना है, यानी फोर डिजिट लास्ट के नंबर को आपको इंटर करना है। इंटर करने के बाद यहाँ पे आपको ऐड वाला ऑप्शन मिल जाएगा। ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके उसके बाद आपको नीचे डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे सक्सेसफुली हमारा जो क्रेडिट कार्ड है वो ऐड हो गया। जैसे आप पहले देख रहे होंगे, पहले यहाँ पे तीन कार्ड थे ऑलरेडी ऐड, अब चार कार्ड यहाँ पे ऐड हो गया है। तो सबसे पहले उसी क्रेडिट कार्ड को, जिस क्रेडिट कार्ड को ऐड किया है उस उस ऑप्शन पे क्लिक करना है। और ये भी जो हमारा क्रेडिट कार्ड है ये बिजनेस मनी पे क्रेडिट कार्ड है। और इस क्रेडिट कार्ड का पिन सेट करने के लिए सबसे पहले आपको सेट पिन वाला ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, इस पे आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद जो प्रोसेस है वो यहाँ पे आप देख पाएंगे। यहाँ पे प्राइमरी कार्ड होल्डर नेम और कार्ड नंबर आपको यहाँ पे मिल जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे नया पिन नंबर है उसको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद नीचे आपको री एंटर न्यू पिन एंटर करना है। यहाँ पे दोनों जो पिन होगा वो सेम होना चाहिए। तो ये डालने के बाद नीचे आपको एक्सपायरी डेट है उसको एंटर करना है। आपके कार्ड पे जो सीवीवी नंबर होते हैं उसको यहाँ पे एंटर करना है। ये सारी चीज़ इंटर करने के बाद नीचे आपको I read वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे हमने सारी चीज़ को एंटर कर लिया। जस्ट कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके रजिस्टर मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पे एंटर करना है और सबमिट वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे हमने ओटीपी इंटर कर दिया। जस्ट सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आगे का प्रोसेस है वो आपके सामने है और यहाँ पे हमारा जो पिन है वो सक्सेसफुली यहाँ पे जनरेट हो गया है। आप यहाँ पे देख पाएंगे you have successfully set your PIN. हमने जो पिन एंटर किया था वो सक्सेसफुली यहाँ पे पिन जनरेट हो गया है। नीचे डन वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपका ये जो क्रेडिट कार्ड है इसका ऑटोमेटिकली सारे कंप्लीट हो गया प्रोसेस। अब इस क्रेडिट कार्ड को कंट्रोल करना है, यानी कि इस क्रेडिट कार्ड के जो भी ट्रांजैक्शन है ऑनलाइन ऑफलाइन वो हमारे को सेट करना होगा, तभी हम ट्रांजैक्शन ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन या फिर इंटरनेशनल या डोमेस्टिक ये तमाम तरीके के ट्रांजैक्शन हम कर पाएंगे। साथ में लिमिट को भी सेट करना है, कितने ट्रांजैक्शन पे कितने लिमिट मैक्सिमम आपको करना है।
तो ये तमाम तरीके की सर्विसेज आपको एक्टिवेट करना होगा। तो इसके लिए सबसे पहले आपको कार्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, जिस भी कार्ड का आपको करना है। तो ये जैसे मैंने यहाँ पे business money back credit card को यहाँ पे कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आप देखेंगे कार्ड कंट्रोल वाला ऑप्शन आपको यहाँ मिल जाता है। इस पे जस्ट आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपके कार्ड की पूरी सेटिंग है वो यहाँ पे ओपन हो जाएगी। और यहाँ पे आप देखेंगे कार्ड कंट्रोल वाले ऑप्शन पे यहाँ पे पूरी डिटेल यहाँ पे दे रखी है, जिसमें आपको ऑनलाइन स्पेंडिंग लिमिट ये भी ऑफ है अभी। टैप एंड पे यानी कि आप बिना पिन के आप स्वैप मशीन के पास आप जैसे ही कार्ड को टच करेंगे तो ऑटोमेटिकली पेमेंट हो जाता है। तो वो टैप एंड पे उसको बोलते हैं। पाँच हज़ार रुपये तक का सिंगल ट्रांजेक्शन आप कर सकते हैं विदाउट किसी पिन के आप। तो ये ट्रांजेक्शन आपको ऑनलाइन ऑफलाइन चालू करना यहाँ पे होगा। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले ऑनलाइन ट्रांजेक्शन को ऑन कर लेता हूँ। और यहाँ पे जो लिमिट है अभी इस क्रेडिट कार्ड की सेवेंटी सेवन थाउजेंड रुपये की लिमिट है, इसको यहाँ पे चेंज करना है या फिर यही रखना है तो यहाँ से आप कर सकते हैं। जैसे मुझे यहाँ पे चेंज करना है तो यहाँ पे टोटल लिमिट इस क्रेडिट कार्ड की सेवेंटी सेवन थाउजेंड है, लेकिन मुझे यहाँ पे ज़्यादा से ज़्यादा टेन थाउजेंड रुपये ही ऑनलाइन ट्रांजेक्शन के लिए करना है, तो मैं यहाँ पे टेन थाउजेंड रुपये यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ। बाकी मुझे यहाँ पे टैप एंड पे का सर्विस यूज नहीं करना है, आपको अगर करना हो तो यहाँ से कर सकते हैं। मर्चेंट आउटलेट पे आप जाते हैं और वहाँ पे जो मशीन के अंदर कार्ड स्वैप करके आप कोई भी ट्रांजेक्शन करते हैं तो उसकी भी लिमिट यहाँ से आप कंट्रोल कर सकते हैं। यहाँ पे मैं फिफ्टी थाउजेंड रुपये इसकी भी कर लेता हूँ। तो आप भी इस तरह से आपको जितना करना है उतना आप कर सकते हैं। इसके अलावा एटीएम कैश विड्रॉल ट्रांजैक्शन, अगर आपको एटीएम से कैश विड्रॉल का कोई भी क्रेडिट कार्ड से करना है तो वो यहाँ से आप ट्रांजैक्शन को चालू कर सकते हैं। अभी मेरे क्रेडिट कार्ड की जो एटीएम कैश लिमिट है वो thirty thousand eight hundred rupees है। तो अगर मुझे एटीएम की यहाँ पे नहीं चाहिए तो मैं इसको ऑफ कर देता हूँ। इसके अलावा नीचे इंटरनेशनल यूजेस है, अगर आपको कोई भी इंटरनेशनल पेमेंट वगैरह करना है तो आप यहाँ से इंटरनेशनल पेमेंट यहाँ से ऑन कर सकते हैं। उसके बाद आप ट्रांजेक्शन को सेट कर सकते हैं। तो फिलहाल मुझे इंटरनेशनल यहाँ पे यूज नहीं करना है, जस्ट अपडेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आपके क्रेडिट कार्ड की जो लिमिट है वो यहाँ पे कंट्रोल हो जाएगी। बस आपको ओटीपी यहाँ पे एंटर करना है। जस्ट ओटीपी एंटर करने के बाद आपका जो क्रेडिट कार्ड की जो भी लिमिट वगैरह है वो सारी ऑटोमेटिकली सेट हो गई है। यहाँ पे आ गया मॉडिफाइड कार्ड कंट्रोल। तो ये तमाम तरीके की जो भी सर्विस थी आपको मैंने इस वीडियो में बता दिया गया है। अब आप अपने डेबिट कार्ड का पिन जनरेट करना है तो उसका भी सेम प्रोसेस यहाँ पे आपको मिलने वाला है। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपको पहले यहाँ पे जो ऐड वाला ऑप्शन है यहाँ पे मिलेगा, इस पे ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आपको पहले अपना जो डेबिट कार्ड है उसको यहाँ पे ऐड करना होगा। तो जस्ट मैं यहाँ पे ऐड वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो प्रोडक्ट है उसमें डेबिट कार्ड को एंटर करता हूँ।
इंटर करने के बाद यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद ये डाटा प्राइवेसी कंसेंट है, इसको रीड करने के बाद सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करता हूँ। तो यहाँ पे भी सेम प्रोसेस है, आप अपना डेबिट कार्ड के लास्ट के फोर डिजिट नंबर है उसको यहाँ पे एंटर करना है। उसके बाद आपकी जो डेट ऑफ बर्थ है उसको यहाँ पे एंटर करना है। इंटर करने के बाद नीचे ऐड वाला ऑप्शन आपको मिल जाएगा, इस पर क्लिक करके नीचे डन वाले ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है। तो आपका जो डेबिट कार्ड है वो माई कार्ड के अंदर रजिस्टर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पे डेबिट कार्ड की सर्विसेज है वो प्रॉपर यहाँ पे काम नहीं कर रही है, तो आगे का प्रोसेस मैं आपको नहीं बता सकता। हालांकि आप जैसे मैंने क्रेडिट कार्ड का आपको प्रोसेस बताया था, आगे का सेम टू सेम प्रोसेस रहेगा। यहाँ पे आपको अपना जो डेबिट कार्ड है उसको ऐड कर देना है, नीचे डन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आप अपना डेबिट कार्ड को ऐड कर सकते हैं। उसके बाद आप अपना जैसे क्रेडिट कार्ड का मैंने पिन जनरेट करने के बारे में बताया, उसी तरह आप अपना डेबिट कार्ड के भी पिन जनरेट कर सकते हैं और लिमिट को भी कंट्रोल कर सकते हैं। आपको पर डे आपको जो लिमिट है डेली एटीएम से कैश विड्रॉल करना है वो कितनी लिमिट आपको विड्रॉल करना है, या फिर ऑनलाइन ट्रांजैक्शन, ऑफलाइन ट्रांजैक्शन, ये तमाम तरीके के आप सेट कर सकते हैं। तो इसी तरह आप अपना डेबिट कार्ड और क्रेडिट कार्ड के बड़ी आसानी से पिन जनरेट कर सकते हैं।